लेकिन सरकार को तो कुछ और ही सूझी है। सरकार को मंदिर की राजनीति सूझी है, सरकार को धर्म की राजनीति सूझी है, सरकार को जातीय, धार्मिक और आर्थिक दंगे कराने की ज़्यादा राजनीति सूझी। आपके दो दुश्मन आपके घर में बैठे, एक टेलीविज़न और एक अखबार। ये इतने आपके दुश्मन है, जाति आधार को इतना बढ़ावा देते हैं। नमस्कार, मैं निधि रतन, आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक। सरकार खत्म करना चाहती है पत्रकारिता को, अपने विरोधियों को, विपक्षियों को और सवालों को। जी हाँ, ये सरकार को डर लगता है कलम की स्याही से, इस सरकार को डर लगता है सवालों के घेराव से, क्योंकि सरकार का एजेंडा तो कुछ और ही है। सरकार से कोई हेल्थ पे बात करेगा, सरकार से कोई शिक्षा पे बात करेगा, सरकार से कोई फंडामेंटल राइट्स पे बात करेगा, सरकार से कोई फंडामेंटल राइट्स पे बात करेगा तो सरकार सुबह के चार बजे रेड मरवा देगी, वो भी बिना किसी इन्वेस्टिगेशन के। जी हाँ, बिना किसी जांच पड़ताल के अगर आप सरकार से सवाल करते हैं तो रेड आपके यहाँ पे पहुंच जाएगी, सीबीआई ऑफिसर पहुंच जाएंगे और किस केस में आपके ऊपर कब जांच बिठा दी जाए इसका पता भी नहीं चलेगा रातों रात। ऐसा ही कुछ हुआ दैनिक भास्कर के साथ और भारत समाचार के साथ। वो भारत समाचार का सिर्फ जुर्म इतना था कि वो सरकार से सवाल करता था, सिर्फ न्यूट्रल सवाल करता था कि जनता के फेवर में सवाल करता था, लेकिन सरकार को तो कुछ और ही सूझी है। सरकार को मंदिर की राजनीति सूझी है, सरकार को धर्म की राजनीति सूझी है, सरकार को जातीय, धार्मिक और आर्थिक दंगे कराने की ज़्यादा राजनीति सूझी है। लेकिन लोगों के इशू पे वो बात नहीं करेगी। अगर लोगों के इशू पे कोई बात भी करेगा, कोई पत्रकार बात भी करेगा तो उसको पत्रकारिता से इतना डर लगता है कि वो प्रेस को बंद कराना चाहती है। इस इस इशू पे मैं बोलना नहीं चाहती थी क्योंकि दैनिक भास्कर जैसे मुद्दे पे मुझे नहीं लगता कुछ खास बोला जाए, क्योंकि जिस तरीके से दैनिक भास्कर की पत्रकारिता रही है, बहुजनों के हित में ना रहकर वो ब्राह्मणवाद के एजेंडे को बढ़ावा देने पर रही है। तो लेकिन मेरा मोटिव ये है कि पत्रकारिता को ख़त्म करने का जो अभिप्राय हमारी सरकार कर रही है उस पर लगातार बोलते रहना चाहिए, क्योंकि हमारा बोलना लिखना सब सरकार को बुरा लग रहा है, सरकार को मिर्ची लग रही है, सरकार को नहीं भा रहा है कि कोई उसके सरकार उसके खिलाफ उससे सवाल करे। AMIT SHAH MODI को नहीं भा रहा है कोई उसके नीतियों के खिलाफ बोले, कोई उसकी नीतियों के खिलाफ लिखे। अगर कोई लिखेगा तो जेल की सलाखों के पीछे, कोई बोलेगा तो जेल की सलाखों के पीछे। उससे मामूली यूट्यूबर्स नहीं झेले जा रहे सरकार से कि उसको डर लगता है सवालों से। ये फोटो देखिए, इस फोटो में दैनिक भास्कर की जो नीतियां हैं, किस तरीके से वो ब्राह्मण एजेंडा चलाती है, वो साफ झलक कर सामने आ रही है। इस पोस्ट में लिखा है, ब्राह्मण समाज सेवा समर्पण में सदैव तत्पर। और इसके साथ ही आप दूसरा पिक्चर देख सकते हैं दैनिक भास्कर की, वो दलितों के फेवर में कभी नहीं रही, दलित के विरोध में उसने काम किया। MAYAWATI हो चाहे AKHILESH YADAV हो, जैसे ही यूपी सरकार में योगी आदित्यनाथ के अलावा जो सरकारें रही उसका वो घनघोर विरोध करती रही है और आज उस पर सवालों के घेराव में वो खुद खड़ी है, खुद कटघरे में आ खड़ी है।
आज फ़ोन जांच पे रखा जा रहा है सरकार के द्वारा, तो आज वो इन्वेस्टिगेशन के लिए परेशान है, आज वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है। और अगर यही काम दैनिक भास्कर ने ईवीएम के खिलाफ किया होता, जातिगत राजनीति को ख़त्म करने के लिए किया होता, तो शायद मुझे लगता है आज भारत दैनिक भास्कर के साथ खड़ा होता। लेकिन ऐसा नहीं होता है। ये सिर्फ ब्राह्मण मनुवाद एजेंडे को आगे बढ़ाते हैं पेपर और अखबारों की। आपके दो दुश्मन आपके घर में बैठे, एक टेलीविज़न और एक अखबार। ये इतने आपके दुश्मन है, जाति आधार को इतना बढ़ावा देते हैं कि कब राजनीतिक दंगे को, ये धार्मिक दंगे और राजनीतिक दंगों में भास्कर की पत्रकारिता के बारे में मैं आपको बताऊंगी। भास्कर की पत्रकारिता ब्राह्मणों के एजेंडे को आगे बढ़ाने से ज़्यादा कुछ नहीं, इसलिए हम पहले दिन से इसके विरोध थे और आज भी। बस बीते कल को भी बिके हुए थे और आज आने वाले कल में भी बिकेंगे। इसलिए ऐसी संस्थाओं का डूब जाना ही बेहतर है जो बहुजनों के हित में नहीं बोलते, जो S T S C minority शोषितों के साथ नहीं बोलते, उनकी आवाज़ को नहीं बुलंद करते हैं, उन विक्टिम के साथ नहीं खड़े होते। तो मुझे लगता है ऐसी पत्रकारिता को, ऐसी संस्थान को डैमेज कर देना ही ज़्यादा अच्छा है। डिक्लाइन होना ही, उन चीज़ों का ख़त्म होना ही ज़्यादा ज़रूरी है जो समाज को दूषित करती हूँ, जो समाज में भेदभाव पैदा करती हूँ, जो समाज में भ्रष्टाचार पैदा करती हूँ, जो समाज में जातीय, धार्मिक, राजनीतिक एजेंडे पे काम करती हूँ, जो सिर्फ एक पर्टिकुलर जनरल कैटेगरी के कुछ ब्राह्मण एजेंडे को बढ़ावा देती हो, मुसलमानों के विरोध में काम करती हो। और मुसलमानों के विरोध में तो वो इस कदर, अगर आप इस देश में मुस्लिम समाज से आते हैं और ऊपर से आप दलित हो, तो आपके साथ तो जो होगा वो सरकार जो आपके साथ रवैया कर रही है पिछले छः सालों में, अंदाज़ा लगा लीजिए कि इस अखबार ने आपके साथ क्या किया। कुछ अखबार की कटिंग्स देखिए किस तरीके से भास्कर, दैनिक भास्कर की जो करतूतें हैं वो सामने झलक कर आ रही हैं और आज उस पर खुद छापा पड़ा है, तो इसीलिए आज वो इतनी व्याकुल हो रही है, इतनी परेशान हो रही है, पूरी संस्था इतनी परेशान हो रही है। भास्कर ने जो मुस्लिमों के खिलाफ नफरत फैलाई, क्या उसके खिलाफ वो माफ़ी मांगेगी? जो उसने गलतियां की, मुसलमानों को भाई भाई से भिड़वाया, धर्म की राजनीति की, क्या उसके लिए वो माफ़ी मांगेगी? नहीं मांगेगी। उसने देश की जो स्थिति में जो नफरत रिपोर्टिंग की, नफरती आर्टिकल्स लिखे, नफरती जातीय स्तर की जो गंदगी पत्रकारिता की, क्या उस पर वो माफ़ी मांगेगी? नहीं मांगेगी। और आज वो देश से समर्थन चाह रही है संस्थान भा, दैनिक भास्कर की कि हम पत्रकारिता को उसकी बचाएं, उसके साथ खड़े हों, स्टैंड विद दैनिक भास्कर करें। बल्कि बहुजनों से मेरा कहना है कि अगर आपके इशू पे कोई बात नहीं करता, आपके राइट्स पे बात नहीं करता, आपके एजुकेशन पे बात नहीं करता, आपके हेल्थ को लेके बात नहीं करता, आपकी शिक्षा पे बात नहीं करता, तो आप उस पत्रकारिता को ख़त्म कीजिए। उस पत्रकारिता का जन्म लेना ही समाज को दूषित करने जैसा है। इसीलिए पत्रकारिता को सिर्फ उसी को सपोर्ट कीजिए जो आपकी फंडामेंटल राइट्स पे बात करे, जो सच्चाई को दिखाए।
जो ऐसे समाज में जातीय भेदभाव फैलाते हो, नफरत की राजनीति को बढ़ावा देते हो, ऐसे पत्रकारों का बहिष्कार करना ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्योंकि इस देश में अगर आज जो सत्ता में हो रहा है वो कहीं ना कहीं हमारे गलत लिखने की वजह से हो रहा है। अगर हमारी स्याही की कलम सही लिखती तो आज तानाशाह सरकार की इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो पत्रकारिता को ख़त्म कर देती, वो बोलने वाले को, लिखने वाले को जेल की सलाखों के पीछे भेज देती, वो रातों रात बिना किसी इन्वेस्टिगेशन के, बिना किसी रूल्स रेगुलेशन के छापेमारी करा देती। तो इसीलिए आप सच के साथ खड़े रहिए। और दैनिक भास्कर को लेके आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है कि किस तरीके से उसने एजेंडा रहा उसका जातिवाद और किस तरीके से बाकी पत्रकार लोग काम कर रहे हैं, इसको लेके आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया, अपनी राय ज़रूर दें। धन्यवाद।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।